यह व्लकम टू माई चैनल तो कैसे हैं आप सब आई होप सब लोग बहुत अच्छ होंगे तो आप लोग देखने होंगे स्क्रीन पर यह ब्यूटिफुल सा वैस्टर मेकप लुक विद स्पोकी आइज मैंने बहुत ही लाइट स्पोकी आइज किया है इसमें विद स्टोन आर प्रेट कर देता है और इसकी खुश्बू इसकी फ्रेग्नेंस भी बहुत अच्छी है अच्छे से टोनर लगाने के बाद हम इसे ड्राय होने देंगे नेच्रल ड्राय होने देंगे फाइफ मिनिट के लिए उसके बाद हम यूज करेंगे एक मॉस्चुराइजर जो है को सबस्क्राइब कर देजी आइनो मैं बहुत लेट वीडियो बनाती हूं उसके बाद मैंने यूज किया है कलर बार का प्राइमर ये मैट फिनिश प्राइमर है तो अभी मैं यूज कर रही है जहां पर ओपन पोर्स रहता है जैसे हमारे टी जोन एरिया में तो मैंने थोड सा pigmentation है वहाँ वहाँ मैं यह यूज करती हूँ आपको भी जरूरी नहीं है कि आपको भी माउट के पास हो अंडर आई हो लेकिन अगर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं अगर है तो आपको यूज करना ही पड़ेगा उसके बाद मैंने दो फाउंडेशन ली है जो आई मैजिक की और नाइका की दोनों को मिक्स अप करके मैंने अपने फेस का कलर बनाया है और इसे अच्छे से अप्लाए करेंगे जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिसने अभी तक बल आइकन नहीं प्रेस किया वो ब्लैक बैल आइक करना बिल्कुल मत-भूलिए का उसके बाद मैंने ले लिया है एक वेट भाईब और एक ब्यूटि wielu이 ब्लेंडर से में कर रही हूं ब्लैंड पूरे मेकप पूरे फाउंडेशन को फाउंडेशन ब्लैंड करने के बाद हम अपने पिलिशन को उसक्राइए खार नहींद करने कॉंटॉर से अब देख सकते हैं कि मैं कॉंटॉरिंग कैसे करी आज मुझे अपना फेस थोड़ा सा लिफ्ट दिखाना है तो मैंने कॉंटॉरी किया है किस साइट से किया है कैसे किया है वह आप लोग देख सकते हैं तो इसलिए मैं थोड़ा लिप पे भी कॉंटॉर करती हू आप contour ना यूज़ करें अधर साइड से आप थोड़ा contour यूज़ करें नहीं तो दोनों का mix up हो जाएगा और दोनों ही अच्छे नहीं दिखाई देंगे उसके बाद हम लगा रहे हैं concealer concealer apply करें highlight area पर अच्छे से आप देख सकते हो मैंने कहां कहां concealer apply किया है उसके बाद जो concealer हमने जहां लगाया है वहां पर ही उसको blend कर देंगे अच्छे से आप देख सकते हो इससे क्या होगा इससे हमारा face lifted नजर आएगा मैंने जिससे आपसे concealer लगाया उस according मेरा face एकदम lifted नजर आ रहा है आप खुदी difference देख सकते हैं उसके बाद मैं यूज कर रही हूँ आनवाई का tint जो है carrot कलर का tint है उसको मैं लगाऊंगी और beauty blender से मैं tint को blend कर रही हूँ इसकी pigmentation बहुत ज्यादा अच्छी है यह बहुत easily blend हो जाता है और बहुत ही ज्यादा beautiful भी लगता है तो आप देख सकते हो कि blush मैंने लगा लिया है यह को आप क्रीम ब्लश भी बोल सकते हो वैसे यह तिंट है आजकल टिंट आपको पता है कि बहुत फेमस है तो यह तिंट मैं यूज कर रही हूं कि यूज करने के बाद मैं कर रही हूँ मेबलीन का लूस पाउडर यूज मेबलीन फिट मी का लूस पाउडर है जिससे पूरा मेक अप मैं सेट करूंगी अच्छे सेट करूंगी मैं पूरे फेस को अब देख सकते हैं जो ग्लो था जो दिखाई दे रहा था वह हाइड हो चुका है उसके बाद मैंने लिए आई मैजिक का ब्राउन कलर का आईब्रो डिफाइनर जिससे हम अपनी आईज को आईज के उपर लगा रहे हैं उसको लगाने के बाद हमने एक ब्रश की हेल्प से उसे ब्लेंड किया है अब देख सकते हैं ब्लेंडिंग कैसे कर रही हूं मैं बहुत ही आराम से आपको ब्लेंडिंग करने हैं बहुत जादा जल्दी नहीं करना क्योंकि अगर मैश अप हो जाएगा तो बिलकुल अच्छा नहीं करना तो इसलिए बहुत इसली धीरे धीरे यूज किया था उसे हम सेट कर देंगे ताकि वो पहले ना और उसको हलका सा हम ब्राउन शेड को अपर करते हुए लगा रहे हैं आप देख सकते हो कि मैं थोड़ा थोड़ा सा अपर करते हुए लगा रहे हैं उसके बाद हमने ले लिया है थोड़ा सा लाइट ब्राउन शेडो लग गया है और यह बहुत ही प्यारा लग रहा था वीडियो में कैसा लग रहा है आपको लेकिन यह रियलीडी में बहुत ही जाधा सुन्दर लग रहा था आप दोनों आइस में लग चुका है यह हमने लिया है इंसाइड का इंसाइड का डस्ट लिया है पिगमेंट पूरा मेकवाप अच्छा नहीं लगेगा। लए गॉप लाए को को बहुत इजी तरीके से बनाओ जैसे आपको लगे और अच्छे से बनाओ उसके बाद मैंने लिया है वाइट वाइट काजल जो है I think Swiss beauty का था शायद में भी Swiss beauty का वाइट काजल था ये उसके बाद मैंने से माइशएड़ लिया है लाइट ब्राउन कलर का उसे मैं लगा रही हो अब देख सकते हो मैं कैसे लगा रही हो अब में जी सारा पावडर डस्ट आउट कर दूंगी उसके बाद यमिने पावडर ब्राउंजर लिया है जो है color essence का थोड़ा सा मैं अपने contour को enhance करूँगी थोड़ा सा और dark करके ताकि बहुत अच्छे से मेरे feature sharp नजर आए उसके बाद मैंने लिया है ये eye magic का blush palette तो मैंने two shades को mix करके एक blush बनाया है और वही लगाया है अगर आग किसी को light blush प्रसंद है तो वह tint के साथ भी जा सकता है कि tint लगा लिया उसके बाद आपको blush लगाने की जरूत नहीं है बट मैं थोड़ा सा heavy blush पसंद करती हूँ इसलिए मैं लगाती हूँ यह मैंने ले लिया है Maybelline का mascara Maybelline के mascara से हम अपनी lash को अच्छे से अच्छे से लगाएंगे ताकि मेरी lash God gifted है थोड़ी सी lifted ही है बड़ी बड़ी है तो lash लगाने के बाद ऐसे लगता है मसकार लगाने के बाद लगता है मैंने lashes apply किये है यहां में ले रही हूँ स्टोन्स तो स्टोन्स ले लिये मैंने और मैंने आई lashes का जो glue होता है उसी से stone को लगा लिया अभी मैं लगा रही हूँ eyelashes अब देख सकते हूँ मैंने लिया है make up forever का make up fixer अभी मैं यूज कर रही हूँ हाइलाइटर हाइलाइटर लगाते कि सादी कैसे जान आ जाती है न मेकप में यह देखिए चमक गई मैं तो थोड़ा सा अपनी नाक को भी चमका लेते हैं प्यूपिट बोन को चमकाएंगे अच्छे से फोरेड पे लगाएंगे जल्दी से गाईज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो देखिए हाइलाइटर लगाने के बाद कितना ही इसके बाद हम ले लेते हैं एक लिप लाइनर जो है एडियस का लिप लाइनर बहुत ही सस्ता मिल जाता है तो कोई भी परचेश कर सकता है इसकी पिग्मेंटेशन बहुत अच्छी है बहुत क्रीमी है बहुत अच्छी से प्लाय हो जाता है और ओनी आइधिंग 30 रुपीज में यह मिल जाता है फिर उसके बाद हमने लिया है मेबलीन के ही टूशेट जिनको हमने मिक्स करके यह शेट बनाया है यह पूरिफुल सा शेट मुझे बहुत ही पसंद आया आई लाब इस शेट वैसे तो मैं बहुत ही लाइट शेट पसंद करती हूं नूड शेट में दूसेट इस दा फाइनल लुक तो आपको यह लुक कैसा लगा आप कोमेंट सेक्षिन में जरूर बताना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दे से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जिसने अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलोव नहीं किया वो मुझे WhatsApp पे जा के message कर सकते हैं और अपनी booking करवा सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बबाई Love you all, Bye